कहा जाता है कि स्यासत में कोई किसी का सगा नहीं होता कब कौन कहा पलट जाए कोई नहीं जानता हाल में ही बीजेपी को शिकस्त देनी के लिए इंडिया गटबंदन की नीव रखने वाले नितीश कुमार बीजेपी में शामिल हो गए उनकी पार्टी जेडियो और बीजेपी का अलाइंस हो चुका है दोनों मिलकर सरकार बना चुके हैं हाला कि ये पहली बार नहीं है कई पार्टियां बनती हैं और पिघरती हैं आज बात करते हैं कौन सी पार्टी कब टूटी और कहां मर्ज हो गई या किसके साथ मिलकर अलाइंस कर लिया सबसे पहले बात करते हैं महारास्ट की महारास्ट की बात करें तो वहां रास्टवादी कॉंग्रेस पार्टी यानी न्सीपी टूटी है पार्टी के दो फाड हो चुके हैं अजीब पवार इंडिये का दामन थाम चुके हैं, वहीं ऐसा पहली बार नहीं कि जब कोई स्यासी पार्टी तूटी हो, देश की राजमेदी का इतिहास पार्टीों में बगावत, तूटने, बनने, बढ़ने और बिगड़ने के घटना कर्मों से भड़ा पड़ा है, कॉंग बाल ठाकरे ने जब शिव शेना का तीर कमान और अपनी राजनितिक विरासत बेटे उदव ठाकरे को सौपी थी, तब किसी ने शायद ही सोचा होगा कि एक दिन पार्टी ठाकरे परिवार के हाथ से फिसल जाएगी, उदव होंगे, लेकिन शिव शेना का तीर कमान उनके प राज ठाकरे ने शिव सेना छोड़ दी और महारास्ट नवर निर्वान सेना नाम से नई पार्टी का गठन किया था, तब बाल ठाकरे शिव सेना प्रमुक थे, बाल ठाकरे के निधन के बाद तीर धनुष औपचारिक रूप से उदव के हाथ में आ गई, उदव 2013 में परिवार ने किंग यानी सत्ता के शिर्ष तक का सफरते किया, शिव सेना अपनी हाड हिंदुत्व की इमिज से बाहर आई, लेकिन उदव के ही अध्यक्ष रहते शिव सेना ठाकरे परिवार के हाँ से फिसलती भी रही, साल 2022 में शिव सेना के अस्थापना दिवस 19 जून की अगली ही सुबा उदव के सबसे विश्वस्त सहयोगी एकनात शिंदे के नितरित्म में पार्टी के विधायकों ने बगावत कर दी, उदव को मुखमंतरी की कूरसी छोड़नी पड़ी, शिव सेना के कुल 56 में से 40 विधायक का समर्थन शिंदे के पास था, शिंदे गुट ने खुद को असली शिव सेना घोशित कर दिया और बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बना ली, शिंदे महरास्ट के मुखमंतरी बन गये, चुनाओ आयोक का शिव सेना के नाम और निशान को लेकर फैसला शिंदे के पक्ष में ही आया, उदव को अपनी स्यासी वजूद बचा साल पहले विहार में दलित राजनीती की अगुआ, लोक जन्शक्ती पार्टी को भी ऐसी ही स्थिती का सामना करना पड़ा था, जन्तागल से अलग होकर साल 2000 में राम विलास पासवान ने जिस लोक जन्शक्ती पार्टी LGP का गठन किया था, वो उनके ही भाई और बेटे की रार में तूट गई, राम विलास ने साल 2019 में पार्टी की कमान अपने बेटे चिराख पासवान को सौप दी थी, अध्यक्षपत के लिए चिराख के नाम का प्रफताव राम विलास के भाई पशूपती पारस ने ही लिया था, साल 2020 में राम विलास पासवान का निधन हो ग फिर संसद्य बोर्ड और इसके बाद पार्टी के रास्त्री अध्यक्षपद से भी अटा दिया, चाचा भतीजे की लड़ाई चुनाओ आयोग तक पहुंची, वहाभी पशूपती भारी पड़े, चिराख पिता की बनाई पार्टी गवा बैटे, चिराख ने नही लोक जन्शक्ती पार्टी राम विलास नाम दिया, हाला कि दोनों पार्टियां अभी बीजेपी में ही शामिल हैं वहीं बात करें जनता दल यूनाइटेड की तो बिहार के मुखमंत्री नितीश कुमार की पार्टी जनता दल यूनाइटेड हाल के ही दिनों में चर्चा में थी बीजेपी के नितितव वाले एंडिये को टकर देनी के लिए विपक्षी एक जूटता की कवायत के अगवा नितीश ने बीजेपी से गड़ बंदन कर लिया है इससे पहले जेडियू साल 2015 में भी तूटी थी दरसल बीजेपी ने गुजरात के ततकालीन मुखमंत्री मोदी को 2014 के लोग सभा चुनाओ के लिए जब परधान मंत्री पद का उमीदवार घोशित किया गया था तब नितीश ने नाराजगी व्यक्त करते हुए गड़ बंदन तोड लिया था नितीश की पार्टी के 243 सदस्यों वाली बिहार विधान सभा में 115 विधायक थे जेडियू बहुमत के लिए ज़ूरी 122 के आंक्रेव से काफी करीब थी कॉंग्रेस और अन दलो के सहयोग से नितीश ने बिना बीजेपी के सरकार चलाई 2014 के चुनाओं में जेडियू 40 में से महज 2 सीटे ही जीत सकी पार्टी के खराब प्रदर्शन की जिम्मेदारी लेते हुए नितीश ने मुखमंदरी पद से उस वक्त इस्तिफादे दिया था और सरकार की बागतोर जीतन राम माजी को सौप दी ती जीतन राम माजी और नितीश कुमार के बीच खटपट की खबरे आने लगी 2015 आते आते बाद एतनी बढ़ गई की नितीश ने माजी से CM पत छोड़ने के लिए कह दिया लेकिन माजी अड़ गए नितीश ने राज जपाल से मिलकर विधायकों के समर्थन का पत्र सौप कर सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया और माजी को पार्टी से बाहर कर दिया यहीं नीव पड़ी जेडियू में तूट की मुख मंतरी की कुर्सी से हटाये जाने के बाद माजी ने हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा यानि के हम नाम से नई पार्टी बना ले थी वहीं बात करें पंजाब की तो पंजाब के प्रमुख राजनितिक दल शीरोमनी अकाली दल यानी SAD के स्थापना 1920 में ही हुई थी इस पार्टी का इतिहास भी बगावत और तूट की घटनाओं से भड़ा पड़ा है 1984 में पार्टी दो फाड़ हो गई थी शीरोमनी अकाली दल लोंगोवाल और शीरोमनी अकाली दल यूनाइटेट लोंगोवाल गुरूप का नेतित संत हरचंदर सिंग लोंगोवाल और यूनाइटेट का नेतित बावा जोकिंदर सिंग के पास था लोंगोवाल की हत्या के बाद ये धढ़ा भी दो गुटों में बढ़ गया फिर ऐसे ही चलता रहा और फिर शीरोमनी अकाली दल के सिमरंजीत सिंग मान ने शीरोमनी अकाली दल अमरित सरनाम से पार्टी बना ली सिम्रंजीत सिंग मान अभी भी स्यासत में सक्रिये हैं और भगवंत मान के पंजाब का मुखमंतरी बनने के बाद लोगसभासदसरता से इस्तिफा के कारण रिक्त हुई संगुरूर सीट से उपचुनाओं में लोगसभासदस चुने भी गए हैं वो अब बात करते हैं सबसे बड़ी पार्टी कॉंग्रेस की कॉंग्रेस सबसे ज्यादा बाठ टूटी है पशिममंगाल की सत्ताधारी कॉंग्रेस अंदपरदेश की सत्ताधारी YSR Congress, महारास्त की NCP, नगालेंड की नगालेंड People's Front, जम्मो कश्मीर की People's Democratic Party, 36 गड़ की 36 गड़ जन्ता Congress हो, पंजाब की पंजाब लोग Congress Party, ये सभी Congress से ही निकली हैं Congress में वैसे तो नेताओं के बागी होने की अपनी पार्टी बना लेने की लंबी लिस्ट है, लेकिन पार्टी आजाद भारत के इतिहास में दो बार दो फाड हुई है, पहली बार 1979 और दूसरी बार 1978 में, दोनों ही बार Congress टूटी तो केंदर में किरदार एक था, इंदरा गाध को प्रधान मंतरी की कुर्सी से हटाना तक चाहते थे, तो इस तरह से पार्टिया बनती भी खरती रहीं, लेकिन इस बार माना जा रहा है कि सबसे बड़ा नुकसान विपक्षी पार्टियों का होने वाला है, नितीश कुमार से लेकर एकनात शिंदे तक, चाहे मिलिन देव पड़ा हों या फिर गुलाम नभी आजाद सभी ने कॉंग्रेस से नाता तोड़ लिया है, हाल में ही कमलात को लेकर भी चर्चा हो रही है, अब देखने वाली बात यह है कि लोग सबाचुनाओ 2024 पर इसका क्या असर पड़ता है, शुक्रिया